ctet paper 2 में यदि आपका सब्जेक्ट सोशल साइंस है, आज के इस वीडियो में हम 60 क्वेश्चन का मॉक टेस्ट लेकर के आए हैं। ऐसे ही परीक्षा में आपके प्रश्न पूछे जाते हैं और ये क्वेश्चंस आपकी प्रीवियस ईयर की परीक्षाओं में पूछे गए हैं। सीटेट के साथ अगर आप केवीएस की तैयारी कर रहे हैं तब भी आपको ये वीडियो देखना चाहिए, क्योंकि आपके ईवीएस में भी ऐसे कुछ टॉपिक से प्रश्न इस बार पूछे जाएंगे। स्टार्ट करते हैं। एक तमिल शब्द जो तीन राजवंशों चोल, चेर और पांड्य के प्रमुखों के लिए प्रयोग होता था, वह शब्द कौन सा है? दक्षिण पथ, महामंडलेश्वर, राजा राजदेवा या फिर मुवेंदार। उत्तर होगा क्वेश्चन नंबर एक के लिए चोल, चेर और पांड्य के जो प्रमुख होते थे इनके लिए मुवेंदार शब्द का प्रयोग किया जाता था। ये जो है तमिल शब्द है, तो यहां पर आपका उत्तर होगा ऑप्शन नंबर डी। पहले से पुरास्थलों में से एक पुरास्थल बुर्जहोम में खाना पकाने के लिए चूल्हों के चिन्ह कहाँ मिले हैं? झोपड़ियों के अंदर, झोपड़ियों के बाहर, अंदर और बाहर दोनों, या फिर झोपड़ियों से दूर। तो खाना पकाने के जो है चूल्हों के चिन्ह मिले हुए हैं झोपड़ियों के अंदर और बाहर दोनों जगह, तो यहां पर आपका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। वे लोग जो मध्ययुगीन अदालतों में पांडुलिपियों की प्रकृति प्रतिकृति बनाते थे उन्हें क्या कहते थे? सुलेखक, प्रतिलिपिक, लिपिक या फिर भित्तिकार। क्वेश्चन नंबर तीन, इनको कहा जाता था लिपिक। यहां पर आपका सी ऑप्शन सही हो जाएगा। निम्नलिखित में से किसने अपने लेखन द्वारा यह सिद्ध करने का प्रयास किया कि प्राचीन ग्रंथों में विधवाओं को जलाने की अनुमति कही गई है? क्वेश्चन नंबर चार में आपका उत्तर होगा ऑप्शन है ईश्वर चंद्र विद्यासागर, पंडिता रमाबाई, राजा राम मोहन राय या फिर दयानंद सरस्वती। चौथे प्रश्न में आपका आंसर क्या जाएगा? राजा राम मोहन राय, अर्थात चौथे प्रश्न का आपका तीसरा विकल्प सही हो जाएगा। राजा राम मोहन राय के बारे में आप जानते होंगे, अठारह सौ उनतीस में सती प्रथा पर पाबंदी लगा दी गई थी। ये एक समाज सुधारक थे और इन्होंने एक संगठन भी बनाया था ब्रह्म समाज के नाम से, आप जानते होंगे। इस प्रश्न का आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। पृथ्वी अपने अक्ष पर एक घंटे में कितनी डिग्री घूमती है? क्वेश्चन नंबर पांच, ऑप्शन में है नब्बे डिग्री, साठ डिग्री, तीस डिग्री या फिर पंद्रह डिग्री। क्वेश्चन नंबर पांच उत्तर होगा पृथ्वी लगभग चौबीस घंटे में अपने अक्ष पर तीन सौ साठ डिग्री घूमती है, लेकिन यहां पर आपसे पूछ रहा है कि एक घंटे में, तो आप भाग कर दीजिए एक घंटे पूरे जो है चौबीस से, तो कितना आ जाएगा इसका आंसर? क्वेश्चन नंबर पांच के लिए आपका उत्तर होगा पंद्रह डिग्री। आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न के लिए। निम्न में से कौन सा अलवण जल का स्रोत नहीं है? महासागर, नदियां, ताल या फिर हिमनद। क्वेश्चन नंबर छह, अलवण जल का स्रोत नहीं है आपको बताना है। उत्तर होगा क्वेश्चन नंबर छह के लिए आपका महासागर जो है ये अलवण जल का स्रोत नहीं है। नदियां, ताल, हिमनद ये जो है अलवण के मुख्य स्रोत है और महासागर ये स्रोत नहीं है। महासागर और समुद्र का जल लवणीय होता है। महासागर में जो जल पाया जाता है उससे नमक बनता है जो हम खाने में प्रयोग करते हैं, जिसको हम कहते हैं N A C L. Question number सात, लद्दाख में पाया गया यूरेनियम किस तरह का संसाधन है? सर्वव्यापक, संभाव्य, वास्तविक या फिर नवीकरणीय। उत्तर होगा क्वेश्चन नंबर सात के लिए लद्दाख में जो यूरेनियम पाया गया है ये संभाव्य प्रकार का है। क्यों? क्योंकि लद्दाख में पाया गया यूरेनियम संभाव्य तरीके का इसलिए है क्योंकि यूरेनियम संसाधन की जिनकी मात्रा ज्ञात नहीं है और वर्तमान में इनका प्रयोग नहीं किया जाता है, लेकिन इसका प्रयोग भविष्य में किया जा सकता है, तो संभाव्य हम कहेंगे इसको। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी भाषा तिब्बत वर्मा परिवार से संबंधित है? प्रश्न संख्या आठ। आठवें प्रश्न में आपका उत्तर होगा खासी जो भाषा है ये संबंधित है तिब्बत वर्मा परिवार से। ये पूर्वोत्तर भारत के खासी जनजाति समुदाय द्वारा बोले जाने वाली भाषा है। क्वेश्चन नंबर नौ, निम्नलिखित में से क्या 1950 में अपनाए गए भारत वास्तविक संविधान का एक अंग नहीं था? मौलिक अधिकार, राज्य के नीति निषेध तत्व, मौलिक कर्तव्य या फिर आपातकाल के प्रावधान। क्वेश्चन नंबर नौ इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये वाला, कई बार पूछा गया है सीटेट में। उत्तर होगा यहाँ पर आपका मौलिक कर्तव्य, क्योंकि जो मौलिक कर्तव्य थे ये 1950 में अपनाए गए वास्तविक संविधान में नहीं थे, क्योंकि इनको बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा जोड़ा गया है 1976 में। अनुच्छेद इक्यावन एक, अनुच्छेद इक्यावन ए के तहत, ठीक है, 11 मौलिक कर्तव्य है, जिसमें प्रथम 10 मौलिक कर्तव्य बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा जोड़े गए थे, जो संविधान में बयालीसवां संविधान संशोधन हुआ था, और ग्यारहवें को 2002 में जोड़ा गया, जिसमें आप पढ़ते हैं छियासवें संविधान संशोधन के तहत। तो टोटल कितने हैं? 11 भी। दीन इलाही की स्थापना किसके द्वारा की गई? क्वेश्चन नंबर दस, दीन ए इलाही अकबर, हुमायूं, शेरशाह सूरी या फिर मोहम्मद गजनवी। प्रश्न संख्या दस, प्रश्न संख्या दस के लिए यहाँ पर आंसर हो जाएगा अकबर। ये एक अकबर का ग्रंथ है और अकबर जो है इन्होंने सभी धर्मों के सामंजस्य स्थापित करने के लिए दीन इलाही नामक एक नया धर्म, मतलब एक नया धर्म परिवर्तित किया था, इसकी स्थापना की थी। दीन इलाही की स्थापना किसने की? अकबर ने। तो यहाँ पर आपका पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिएगा, ह्वेनसांग किसके शासनकाल में भारत आया? हर्षवर्धन, चंद्रगुप्त विक्रमादित्य, स्कंदगुप्त या फिर समुद्रगुप्त। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, ह्वेनसांग सातवीं सदी में हर्षवर्धन के शासनकाल में भारत आया था। तो यहाँ पर आपका पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिएगा, बादशाहों में किसे कलंदर कहा जाता है? अकबर, हुमायूं, शाहजहां, बाबर। बारहवें प्रश्न का उत्तर हो जाएगा कलंदर किसको कहा जाता है? बाबर को। क्यों कहा जाता है? क्योंकि पानीपत का जो युद्ध हुआ था इसमें विजय के उपलक्ष्य में बाबर ने काबुल के प्रत्येक निवासी को एक एक चांदी का सिक्का दान में दिया था। अपनी उदारता के कारण बाबर, बाबर को कलंदर कहा जाता है। पानीपत का पहला युद्ध कब हुआ था? 21 अप्रैल 1526। किसके बीच? बाबर और दिल्ली के सुल्तान इब्राहिम लोदी के बीच हुआ था, जिसमें बाबर विजयी हुआ। अगला प्रश्न कहता है, बंगाल का विभाजन करने वाला गवर्नर जनरल कौन था? मिंटो, कैनिंग, मेयो या फिर कर्जन? क्वेश्चन नंबर तेरह में आपका सही जवाब हो जाएगा कर्जन। लॉर्ड कर्जन के कार्यकाल में 20 जुलाई 1905 को शिमला में बंगाल विभाजन की सरकारी घोषणा की गई थी। उत्तर होगा यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर डी।
प्रश्न में पूछा गया है कि कुंवर सिंह किस राज्य के जमींदार थे? अवध, जगदीशपुर, बिठूर या फिर बैरकपुर? जगदीशपुर। वर्तमान में ये कहाँ है? आगरा में। उत्तर होगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी के साथ। निम्नलिखित जलाशयों में से कौन रिहंद परियोजना से संबंधित है? जवाहर सागर, गोविंद बल्लभ पंत सागर, गोविंद सागर या फिर गांधी सागर? क्वेश्चन नंबर पंद्रह। पंद्रहवें प्रश्न में आपका उत्तर होगा गोविंद बल्लभ पंत सागर जो है इसका संबंध है रिहंद परियोजना से। ठीक है, रिहंद परियोजना कहाँ है? तो ये उत्तर प्रदेश में सोन की प्रसिद्ध घाटी में उसकी सहायक नदी रिहंद पर बनाया गया है और यहाँ पर एक कृत्रिम झील का निर्माण किया गया है जो भारत की सबसे बड़ी कृत्रिम झील है, जिसका नाम क्या आप सुनते हैं? गोविंद बल्लभ पंत सागर नामक एक कृत्रिम झील का निर्माण किया गया है। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर सोलह। सोलहवें प्रश्न में क्या कहता है? सिपकीला प्रसिद्ध पर्वतीय दर्रा है, कहाँ का है? सिक्किम का है, उत्तराखंड का है, हिमाचल प्रदेश का है, जम्मू कश्मीर का है। क्वेश्चन नंबर सोलह की अगर हम बात करें तो सिपकिला जो दर्रा है ये कहाँ से संबंधित है? ये हिमाचल प्रदेश से संबंधित है, इसलिए इसका आंसर सी हो जाएगा। तो सोलहवें प्रश्न में आपका उत्तर होगा यहाँ पर हिमाचल प्रदेश का ये प्रसिद्ध दर्रा है और ये भारत के हिमाचल प्रदेश के किन्नौर जिले, किन्नौर जिला है उसको तिब्बत के जांदा से जोड़ता है। सतलुज नदी जो है इस दर्रे के पास से ही होकर के गुजरती है। क्वेश्चन नंबर सत्रह, अष्टाध्यायी के लेखक का नाम सुखदेव, पाणिनि, वाल्मीकि, वेदव्यास। क्वेश्चन नंबर सत्रह की अगर हम बात करें तो पाणिनि जो है अष्टाध्यायी के लेखक हैं। ये संस्कृत का अत्यंत प्राचीन ग्रंथ है, इसमें चार हजार से अधिक सूत्र हैं और बत्तीस पाद हैं, आठ अध्याय हैं। द्वितीय बौद्ध संगीत का आयोजन किसके राज्यकाल में हुआ? शिशुनाग, महापद्मानंद, कालाशोक या फिर उदयभद्र। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह, अठारहवें प्रश्न में आपका उत्तर हो जाएगा द्वितीय बौद्ध संगीत का आयोजन हुआ था किसके कार्यकाल में? तो कालाशोक। यहाँ पर आपका अठारहवें प्रश्न के लिए तीसरा विकल्प सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिएगा, और इस बौद्ध संगीत के अध्यक्ष कौन थे? शुभकामी। निम्न में से कौन काकोरी कांड से संबंधित नहीं है? विकल्प है अशफाक उल्ला खां, राजेंद्र लाहिड़ी, सूर्यसेन, रामप्रसाद बिस्मिल। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, सूर्यसेन जो है ये काकोरी कांड से संबंधित नहीं है। बाकी अशफाक उल्ला खां, राजेंद्र लाहिड़ी, रामप्रसाद बिस्मिल ये तीनों लोग जो हैं ये काकोरी कांड से संबंधित हैं। काकोरी कांड कब हुआ था आपसे अगर आपसे प्रश्न पूछ ले तो आप क्या बताएंगे? कमेंट बॉक्स में लिखिएगा काकोरी कांड कब हुआ था। तो 9 अगस्त 1925 उत्तर रेलवे के लखनऊ सहारनपुर संभाग के काकोरी नामक स्थान पर ये डकैती डाल करके ट्रेन को लूटने का प्रयास किया गया था। अगला प्रश्न देखिए, पंचायती राज को सुदृढ़ करने हेतु निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय संविधान संशोधन किया गया? क्वेश्चन नंबर बीस, तिहत्तरवां, चौवालीसवां, छियासवां या फिर बयालीसवां।
प्रश्न संख्या 20, उत्तर होगा यहाँ पर तिहत्तरवां संविधान संशोधन किया गया, जो संविधान के भाग 9 से संबंधित है और अनुच्छेद 243 से संबंधित है। पंचायती राज का शुभारंभ कब किया गया? 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ, भारत के पहले प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू जी के द्वारा राजस्थान राज्य के नागौर जिले में। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय कहाँ है? The Hague, London, Paris, New York. Question number 21, उत्तर होगा द हेग में है अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय, नीदरलैंड में। इसकी स्थापना हुई थी 1946 में। इसमें न्यायाधीशों की संख्या कितनी होती है? 15। 9 वर्षों के लिए नियुक्त की जाती है। प्रत्येक 3 वर्ष बाद 5 न्यायाधीश अवकाश ग्रहण करते हैं। कोई भी 2 न्यायाधीश एक ही देश के नहीं हो सकते। जनसंख्या नियंत्रण व परिवार नियोजन विषय भारतीय संविधान के अंतर्गत किस सूची में शामिल है? क्वेश्चन नंबर 22, तो ये समवर्ती सूची में शामिल है जनसंख्या नियंत्रण। अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा निदेशक सिद्धांत विदेश नीति से संबंधित है? प्रश्न संख्या 23, अनुच्छेद 51, यहाँ पर आपका सी विकल्प सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, भिलाई इस्पात कारखाना कहाँ है? मध्य प्रदेश, झारखंड, उड़ीसा, छत्तीसगढ़। प्रश्न संख्या 24 में आपका आंसर हो जाएगा भिलाई इस्पात कारखाना जो है ये आपका छत्तीसगढ़ में है, तो यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिएगा, निम्नलिखित शैलों में से कौन सी अवसादी शैल का उदाहरण है? शेल, संगमरमर, ग्रेनाइट, स्लेट। शेल ये जो है अवसादी शैल के अंतर्गत आती है। अवसादी होती क्या है? तो पृथ्वी तल पर आग्नेय और रूपांतरित चट्टानों के अपरदन और निक्षेपण के फलस्वरूप जो चट्टानें निर्मित होती हैं उनको अवसादी कहते हैं। इसमें सेल, चूना पत्थर, चौक, बालुका पत्थर इत्यादि आ जाते हैं। क्वेश्चन नंबर 26, पुच्छल तारे की पूंछ की दिशा किधर होती है? उत्तर पूर्व की ओर, सूर्य से दूर, दक्षिण पूर्व की ओर या फिर सूर्य की ओर? क्वेश्चन नंबर 26, पुच्छल तारे की पूंछ की दिशा सूर्य से दूर होती है, ठीक है, काफी दूर होती है सूर्य से। सौरमंडल के छोर पर बहुत ही छोटे छोटे अरबों पिंड विद्यमान हैं जिनको पुच्छल तारा या धूमकेतु कहा जाता है, लेकिन ये सूर्य से काफी दूर होते हैं। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन भ्रंश से संबंधित है? होंगबैक, नतिलंब घाटी, ग्राबेन, सम, समपनति। बताइए भ्रंश घाटी से कौन संबंधित है? क्वेश्चन नंबर 27, उत्तर होगा यहाँ पर 27वें प्रश्न के लिए ग्राबेन।
यहाँ पर आपका तीसरा विकल्प सही हो जाएगा। भ्रंश घाटी कब बनती है? जब दो भ्रंश रेखाओं के बीच चट्टानी स्तंभ नीचे की ओर धंस जाता है और भ्रंश घाटियां लंबी, सकरी व गहरी होती हैं तो इन्हें हम ग्राबेन कहते हैं। ग्राबेन जो है ये जर्मन भाषा का शब्द है। निम्नलिखित में से कौन उष्ण कटिबंधीय मरुस्थल नहीं है? गोबी, अरबिया, कालाहारी, अटाकामा। उष्ण कटिबंधीय मरुस्थल नहीं है तो गोबी जो है ये उष्ण कटिबंधीय के अंतर्गत नहीं आता, बल्कि ये शीतोष्ण मरुस्थल है। गोबी मरुस्थल कहाँ है? तो ये चीन में स्थित है। अगला प्रश्न देखिएगा, यू आकार की घाटी का निर्माण होता है पवन द्वारा, नदी द्वारा, सागरी तरंगों द्वारा या फिर हिम नदी द्वारा। क्वेश्चन नंबर उनतीस, यू आकार की घाटी का निर्माण हिमनदी द्वारा होता है। यहाँ पर आपका ऑप्शन डी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिएगा, क्वेश्चन नंबर तीस आपके लिए छोड़ते हैं होमवर्क। ऑस्ट्रेलिया की राजधानी आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है। यहाँ पर कुछ अन्य वीडियोस के थंबनेल बन करके आ रहे हैं, बाल विकास मैराथन, ईवीएस मैराथन, यहीं से आप क्लिक करके देखिएगा। मिलते हैं अगली क्लास में।